MS kitchen life में आपका स्वागत है। गाइज, आज मैं एक नई रेसिपी लेकर के आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। तो चलिए इस रेसिपी को बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हाफ लीटर दूध में नींबू या सिरका डाल करके फाड़ देना है और इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे chhena को छान लेना है। देखिए कितना बढ़िया chhena बन करके तैयार हुआ है। तो इसे छान करके दबा दबा करके इसके सारे पानी को निकाल देना है। जब chhena के सारे पानी निकल जाए तो इसे मिक्सर में डाल करके ग्राइंड कर देना है। अगर आपके पास इलायची पाउडर हो तो ऊपर से मिलाएंगे, अगर नहीं है तो साथ में ही डाल करके ग्राइंड कर लेंगे। इसमें दो चार बूंद केवड़ा एसेंस मिला करके ही ग्राइंड करें। chhena को ग्राइंड करके किसी बाउल में निकाल लेंगे। तो चलिए मैं भी निकाल करके अलग रख देती हूँ। ये ब्रेड के मैंने चार पीस लिए हैं, जिसके किनारे वाले पार्ट को काट करके हटा देना है और पानी में डाल करके इसे दबा करके सारे पानी को निकाल दें। इस तरह से सारे पानी दबा दबा करके निकाल लें। अब इसे हल्के हाथों से बेल देंगे। अब इस पर चाकू या चम्मच की मदद से बराबर से फैला देंगे। इस तरह से चारों तरफ से एकदम बराबर से फैला दें। फैला करके इसका रोल बना लेंगे। इस तरह से इसका रोल बना करके तैयार कर लें। एक बार में ही सारे रोल बना करके रेडी कर लें। एक कप चीनी निकाल करके अलग रख लें। अब एक बाउल ले लें। बाउल में आप दो टेबलस्पून पानी डालें और एक टीस्पून कस्टर्ड पाउडर डाल करके बढ़िया से मिला लें। मिला करके इसे अलग रख लें। अब एक पैन लेंगे, पैन में मक्खन डालेंगे। अगर आपके पास घी या ऑयल है तो भी यूज कर सकते हैं। डाल करके मक्खन इस पर रोल को डालेंगे। डाल करके इसे ब्राउन होने तक सेकना है। अगर ऑयल या मक्खन कम लगे तो ऊपर से डालते जाएं और इसे उलट पलट करते हुए ब्राउन होने तक सेकना है। फ्लेम को मीडियम रखें या लो करें, हाई नहीं करना है। इसी तरह इसे चारों तरफ से ब्राउन कर लेंगे। देखिए ये हो चुका है।
अब एक पैन को गर्म करें, उसमें आधा लीटर ऑयल आपको डालना है। चीनी जो मैंने अलग निकाला था उसे मिला देना है। जब इसमें उबाल आ जाए तो कस्टर्ड पाउडर मिला देंगे। इसे गाढ़ा होने तक पकाना है। फ्लेम को मीडियम हाई करते हुए इसे गाढ़ा कर लेना है। दोस्तों, घर में अगर किट्टी पार्टी हो तो बच्चे को तो मीठा बहुत पसंद होते हैं, या गेस्ट आ रहे हों तो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो दूध गाढ़ा हो चुका है, अब इसमें हम उस रोल को डाल देंगे। मेवा आप अपने अकॉर्डिंग डालना है डालिए, जितना डालना है। तो मैंने कुछ मेवा भी मिला दे रही हूँ। एक उबाल आने देंगे, जब एक उबाल आ जाए तो इसे बंद कर देंगे। अब इसे ठंडा होने देना है। जब ठंडा हो जाए तो बाउल में डाल करके इसे सर्व करें। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और आप एक बार ज़रूर बनाएं। अगर आपने बनाया तो कैसा बना ज़रूर कमेंट करें। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।